दोस्तों, हेल्थ केयर एक ऐसा सेक्टर है जहां पर कोर्स और जॉब्स दोनों की ही कोई कमी नहीं है। दोस्तों, ये तो हम सभी जानते हैं कि एक Healthcare professional बनने के लिए आपको डिग्री या डिप्लोमा कोर्स करना होता है, लेकिन दोस्तों डिग्री और डिप्लोमा होने के साथ-साथ स्किल्स होना भी ज़रूरी है। इसलिए आजकल जॉब के लिए आपके स्किल्स को भी ध्यान में रखा जाता है। इसलिए दोस्तों इन्हीं स्किल्स को सीखने के लिए बहुत सारे healthcare professional certification courses को भी ज्वाइन कर लेते हैं, जिससे कि वो एक स्पेशलाइज्ड फील्ड में प्रोफिशिएंट हो सके और इससे उनका रिज्यूमे भी स्ट्रांग बनता है। तो दोस्तों, जब भी ऐसे कोर्सेज की बात आती है तो कई सारे लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि वो कौन सा कोर्स करें, कहाँ से करें और क्या इससे कोई फ़ायदा होगा भी या नहीं। दोस्तों, इसीलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Healthcare professional के लिए पांच ऑनलाइन FREE Courses, जिन्हें करने के बाद आप एक अच्छी नॉलेज गेन कर सकते हैं। साथ में दोस्तों ये कोर्स आपके ओवरऑल डेवलपमेंट और करियर प्रोग्रेशन में भी हेल्प करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी इन कोर्सेज के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल नॉलेज साथी पर। दोस्तों, हमारा पहला कोर्स है implementation of hand hygiene practices and its compliance report. ये दोस्तों एक certification course का नाम है। दोस्तों, इस कोर्स में आपको हैंड हाइजीन के बारे में सब कुछ बताया जाता है। हालांकि दोस्तों काफ़ी लोग सोचते हैं कि ये कोर्स क्या है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, लेकिन दोस्तों आपकी जानकारी के लिए आपको ये बता दें कि डब्ल्यू एच ओ की माने तो ये सबसे ज़रूरी प्रिकॉशंस में से एक है। इसके बिना कोई भी सेफ्टी प्रोसीजर कंप्लीट नहीं माना जाता है। और दोस्तों हैंड हाइजीन के भी कुछ स्टेप्स और रूल्स होते हैं, इसके बारे में भी आपको इस कोर्स में बताया जाता है। साथ ही में उसकी कंप्लायंस रिपोर्ट कैसे बनानी है आपको इस कोर्स में इसके बारे में भी बताया जाता है, क्योंकि दोस्तों ये सारी ही चीज़ें आपके एन ए बी एच इंस्पेक्शन और ऑडिट में चेक की जाती हैं। दोस्तों, हमारा अगला फ्री कोर्स है awareness about medication errors and how to report and analyse its cases. दोस्तों, हमारा दूसरा कोर्स है मेडिकेशन एरर्स के ऊपर। दोस्तों, हेल्थ केयर में मेडिकेशन प्रिस्क्रिप्शन कितनी इंपॉर्टेंट है ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन अगर उसमें थोड़ी सी भी गलतियां हो जाएं तो उससे क्या-क्या एरर्स हो सकती हैं, इन सब के बारे में भी अधिकतर लोगों को पता नहीं होता है। ऐसे में दोस्तों इस कोर्स में आपको मेडिकेशन एरर और उससे रिलेटेड केसेस को एनालाइज करने के बारे में बताया जाता है। साथ ही में आपको इस कोर्स में ये भी सिखाया जाता है कि आप उन एरर्स से कैसे बच सकते हैं। दोस्तों, ये कोर्स इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है क्योंकि इसमें डायरेक्ट अफेक्ट पेशेंट की लाइफ पर पड़ता है। दोस्तों, हमारा अगला कोर्स है awareness about emergency course practices and its observation report.
हमारा तीसरा कोर्स है इमरजेंसी कोड्स के ऊपर, जिसमें आपको ये बताया जाता है कि हॉस्पिटल्स में कौन-कौन से इमरजेंसी कोड का यूज़ किया जाता है। ये एक टाइप से इमरजेंसी नोटिफिकेशन होता है जो कि स्टाफ पर्सन्स के लिए होता है। अगर उन्हें इनके बारे में पता नहीं होगा तो कभी-कभी उन्हें कई दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है। ये आपको क्विकली रिस्पॉन्ड करने और इमरजेंसी में कई सारी लाइफ्स को सेव करने में भी हेल्प करता है। तो दोस्तों, इसीलिए ये कोर्स काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। दोस्तों, Healthcare Professionals के लिए अगला इम्पॉर्टेंट और फ्री कोर्स है certificate in international patient safety goals. इसको शॉर्ट में हम IPSG भी कहते हैं। दोस्तों, इस कोर्स में आपको बेसिकली ये बताया जाता है कि IPSG की क्या इम्पोर्टेंस है, क्यों ये इतने ज़रूरी है और साथ ही साथ इनको इम्प्लीमेंट कैसे किया जाता है। तो दोस्तों, इन सभी के बारे में आपको इस कोर्स में बताया जाता है। दोस्तों, ये गोल्स बेसिकली पेशेंट को सेंटर में रखकर बनाए गए हैं, इसलिए इनकी इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। दोस्तों, स्पेशली NABH accredited hospital में कई बार इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ये कोर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। दोस्तों, हमारा अगला और लास्ट कोर्स का नाम है certificate in health care worker safety. इस कोर्स में आपको एम्प्लॉय सेफ्टी अवेयरनेस के रिगार्डिंग नॉलेज दी जाती है। साथ ही साथ में ये clinical और नॉन clinical दोनों ही एनवायरनमेंट में एम्प्लॉयज़ की सेफ्टी को इंश्योर करते हैं। दोस्तों, ये एक टाइप से आपके लिए सेल्फ सेफ्टी के रिगार्डिंग कोर्स होता है, जिसमें आपको ऐसे रेगुलेशंस और प्रोसीजर के बारे में सिखाया जाता है जो कि आपकी सभी इंजरी या फिर एक्सीडेंट को प्रिवेंट करने के लिए आप अपने लिए अपना सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे हमारे top 5 best courses for healthcare professionals और सबसे अच्छी बात कि ये सारे ही कोर्सेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। दोस्तों, ये सभी कोर्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट knowledge Sathi dot com पर विजिट करके ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दोस्तों, हमारी वेबसाइट पर आपको और भी कई सारे कोर्सेज Healthcare Professional के लिए मिल जाते हैं, तो आप चाहें तो उन कोर्सेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप प्ले स्टोर से हमारी नॉलेज साथी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।